नमस्कार। आज का हमारा विषय है मनोवैज्ञानिक परीक्षण अर्थात Psychological test. इसको समझने से पहले हमें मनोविज्ञान को समझना होगा। हम प्राचीन काल में जाएं तो मनोविज्ञान को प्रारंभ में आत्मा का विज्ञान कहा जाता था, तदुपरांत इसे मन का विज्ञान कहने लगे, उसके उपरांत इसे चेतना का विज्ञान कहने, कहा जाने लगा। आज वर्तमान में इसे मानव व्यवहार का विज्ञान कहते हैं। तो psychology is the science of human behaviour. जब हम इसे समझ लेते हैं तब हम मनोवैज्ञानिक जो परीक्षण है उसको बहुत अच्छे से भली प्रकार से समझ सकते हैं। मनोवैज्ञानिक परीक्षण दो शब्दों से मिलकर बना है, मनोवैज्ञानिक प्लस परीक्षण। मनोवैज्ञानिक अर्थात सुव्यवस्थित क्रमबद्ध तरीके से मानव व्यवहार की जांच करना मनोवैज्ञानिक परीक्षण कहलाता है। अब हम मनोवैज्ञानिक परीक्षण लेते हैं तो इसमें दो बातों का ध्यान हमें रखना आवश्यक है। पहला है टेस्ट अर्थात परीक्षण और दूसरा है टेस्टिंग अर्थात परीक्षण करना। इन दोनों में अंतर है। सबसे पहले हम टेस्ट को समझेंगे कि टेस्ट क्या होता है, परीक्षण क्या होते हैं। तो परीक्षण एक संज्ञा है जिसका अर्थ हो वह पदार्थ या वस्तु है जिसके द्वारा किसी चीज की जांच की जाती है। जैसे उदाहरण के लिए हम मानसिक स्वास्थ्य की जांच करनी है तो मानसिक स्वास्थ्य क्या है, एक टेस्ट है। जैसे एसआरटी Personality Test है, सत्यरजतम व्यक्तित्व परीक्षण है, तो हमें व्यक्तित्व की जांच करनी है तो वह व्यक्तित्व का परीक्षण हुआ। अब हम आते हैं टेस्टिंग। टेस्टिंग मतलब उसका परीक्षण करना। किस प्रोसेस से हम कर रहे हैं, किसके द्वारा कर रहे हैं, जिस प्रोसेस के द्वारा हम व्यक्तित्व की जो प्रतिक्रियाएं हैं उसकी जब हम जांच करते हैं तो उसे हम कहते हैं टेस्टिंग अर्थात परीक्षण करना। जैसे उदाहरण के लिए रसायन शास्त्र या चिकित्सा शास्त्र क्या करते हैं, रोगी का ब्लड लेते हैं, ब्लड का क्या लेते हैं, एक सैंपल लेते हैं और उसके आधार पर यह बताते हैं कि उसे मलेरिया हुआ है। ठीक उसी प्रकार टेस्ट, टेस्ट के दौरान व्यक्ति क्या जो मनोवैज्ञानिक है वह उसके व्यवहार का सैंपल लेते हैं और उसके आधार पर उसकी प्रतिक्रियाएं हैं, उसका जो मेंटल लेवल है, उसकी जो एंजाइटी है, उसका जो डिप्रेशन है, उसकी जांच करके, उसकी स्कोरिंग करके, उसकी एनालिसिस करके, इंटरप्रिटेशन करके बताते हैं कि वह किस प्रकार से कार्य कर रहा है। मनोवैज्ञानिक परीक्षण का उद्भव, ओरिजिन ऑफ Psychological test. मनोवैज्ञानिक परीक्षणों का उदय भारतवर्ष में प्राचीन काल से ही हो चुका था, जिसके विस्तृत प्रमाण हमें वेद में, उपनिषदों में, पुराणों में, यौगिक ग्रंथ में विस्तार से मिलते हैं। जैसे उदाहरण के लिए वेदों में बुद्धि और उसके विकास का उल्लेख हमें मिलता है। साथ ही उपनिषदों में जब हम कठोपनिषद को देखते हैं तो यम और नचिकेता जो संवाद है, जब हम उसको ध्यान से सुनते हैं तो मनोवैज्ञानिक योग्यता परीक्षण का संकेत देती है। इसके साथ ही बृहस्पति वार्तालाप के रूप में, पुराणों में उमा महेश वार्तालाप के रूप में, यक्ष युधिष्ठिर संवाद के रूप में हमें मनोवैज्ञानिक परीक्षणों का संकेत मिलता है। इसी के साथ और भी प्रमाण हैं। सूरदास के दृष्टिकूट पर तथा कबीरदास की उलटवासियां मनोवैज्ञानिक योग्यता परीक्षणों का संकेत देती है। सबसे जो हमारा महत्वपूर्ण ग्रंथ है श्रीमद् भगवद गीता में योगेश्वर श्री कृष्ण और अर्जुन का जो संवाद है वो ऐसा दृष्टांत है जिसका प्रत्यक्ष संबंध मानसिक परीक्षण से ही है। प्रथम अध्याय में ही हम इसका उल्लेख देखते हैं अर्जुन विषाद योग में। इसका एक टेस्ट भी बनाया गया है जिसे आप इसमें देख सकते हैं, S R T personality test. कोई भी मनोवैज्ञानिक परीक्षण होता है तो इसमें दो बातों का होना अनिवार्य होता है। एक होता है, आप देख रहे हैं इसमें, पहला होता है मैनुअल और दूसरा है आपका क्वेश्चनार। जो भी मनोवैज्ञानिक टेस्ट का निर्माण करते हैं तो सबसे पहले वह मैनुअल बनाते हैं। उसके अंतर्गत वो उसमें किस प्रकार से टेस्ट किया जाता है, उसकी स्कोरिंग किस प्रकार से की जाती है, उसकी इंटरप्रिटेशन किस प्रकार से करें, इन सभी का उल्लेख मैनुअल में दिया होता है। मैनुअल कम से कम तीन से चार पेज का होता है। ठीक उसी प्रकार दूसरा है, आप देख रहे हैं क्वेश्चनार। क्वेश्चनार जिसमें विभिन्न तरह की प्रश्नावलियां होती है, विभिन्न तरह के आइटम्स होते हैं। इसमें जो टेस्ट निर्माता है वो अपने अनुसार प्रश्नों का चुनाव करते हैं। किसी में पचास होते हैं, किसी में सौ होते हैं, किसी में डेढ़ सौ होते हैं। सब अपने अपने तरीके से प्रश्नों का निर्माण किया जाता है और उनके ऑप्शन भी अलग अलग तरह के होते हैं। कुछ ऑप्शन हाँ या नहीं में होते हैं, कुछ अदर तरह के भी होते हैं। तो इस तरह से प्रश्न का निर्माण किया जाता है और एक क्वेश्चनार बनाई जाती है। अब इसको किस तरह से अप्लाई किया जाता है इसको हम अगले उसमें आगे बताएंगे आपको स्लाइड में। सबसे पहले हम समझ लें what is psychological test, मनोवैज्ञानिक परीक्षण क्या है। तो इसकी परिभाषा देते हुए एनास्तासी ने कहा है, a psychological test is essentially an objective and standardized measure of a sample of behaviour. एक मनोवैज्ञानिक परीक्षण निश्चित रूप से व्यवहार के न्यायदर्श अर्थात बिहेवियर सैंपल का प्रमापीकृत, स्टैंडर्डाइज और वस्तुगत ऑब्जेक्टिव मापन है। मुख्यतः मनोवैज्ञानिक परीक्षण में बिहेवियर का सैंपल लिया जाता है। उदाहरण के लिए जैसे आप गेहूं लेने जाते हैं तो पूरा आपको गेहूं नहीं दिखाया जाता, एक उसका छोटा सा मुट्ठी भर के आपको सैंपल लाया जाता है और देखते हैं कि हाँ ये गेहूं आप देखते हैं कि हाँ ये अच्छी क्वालिटी के हैं। ठीक उसी तरह से जो हमारा व्यवहार है उसका एक सैंपल लेकर उसकी जो व्यवहार की जो प्रतिक्रियाएं हैं उसको देखने का जो प्रमुख माध्यम है वह है Psychological test. इसी की दूसरी फ्रीमैन अपने शब्दों में कहते हैं कि मनोवैज्ञानिक परीक्षण एक मानकीकृत यंत्र है जो संपूर्ण व्यक्तित्व के एक या अधिक पक्षों को वस्तुगत रूप से वाचिक वर्बल या अवाचिक नॉन वर्बल प्रतिक्रियाओं के प्रतिदर्शों द्वारा अथवा अन्य व्यवहारों द्वारा मापता है। इसे हम दूसरे शब्दों में इस तरह से कह सकते हैं कि psychological test is standardized instrument designed to measure objectively one or more aspect of total personality by mean of sample of verbal or non-verbal responses or by means of other behaviors. तो इस प्रकार से हमने Psychological test के बारे में जाना। अब मनोवैज्ञानिक परीक्षण का क्यों जरूरी है, वर्तमान में इसका उपयोग क्या है, इसको हम समझेंगे कि current uses of psychological test. आज हम देखें तो हर क्षेत्र में, हर क्षेत्र में, चाहे वह स्कूल हो, चाहे कॉलेज हो, चाहे कोई औद्योगिक क्षेत्र हो या फिर प्रमोशन हो, हर क्षेत्र में मनोवैज्ञानिक टेस्ट का प्रयोग किया जाता है। प्रारंभिक अवस्था में मनोवैज्ञानिक टेस्ट का उपयोग जो मानसिक मेंटल रिटार्डेड पर्सन थे उनको जांचने के लिए किया जाता था, लेकिन आज हर क्षेत्र में इसका प्रयोग होता है। जैसे स्कूल में जो विद्यार्थी है उनकी योग्यता के आधार पर उनको क्लासिफिकेशन करना, विद्यालय या फिर यूनिवर्सिटीज़ में शिक्षण में या उनके इंटरव्यू के द्वारा चयन करने में, या फिर शोध कार्य है तो शोध में तो इसका बहुत अधिक उपयोग होता है। हम जब एम्पेरिकल वर्क करते हैं तब हमें टेस्ट की आवश्यकता अधिक से अधिक पड़ती है, उसी के आधार पर हम अपना रिसर्च कार्य एम्पेरिकल वर्क कंप्लीट करते हैं। अगला है औद्योगिक कार्यकर्ताओं का चयन। उद्योगों में अच्छे अच्छे मैनेजरों का चयन करने के लिए, उनका वर्गीकरण करने के लिए भी Psychological test का यूज होता है। साथ ही नैदानिक में जैसे मानसिक रोगी हैं या फिर उनकी एंजाइटी, डिप्रेशन कितना है, उनको पहचानने के लिए भी हम मनोवैज्ञानिक परीक्षणों का उपयोग होता है। तो इस प्रकार से आज के युग में मनोवैज्ञानिक परीक्षणों का बहुत अधिक उपयोग बताया गया है।
अब एक बेस्ट Psychological test के जो क्वालिटीज होती है, उसकी विशेषताएं होती है, वो क्या है, वो होना जरूरी है। यदि ये विशेषताएं उसमें है टेस्ट में तो हम कहेंगे कि वह सबसे अच्छा उत्तम मनोवैज्ञानिक टेस्ट है। तो अब हम characteristic of good psychological test की चर्चा करेंगे। इसमें सबसे नंबर वन पर आता है विश्वसनीयता, रिलायबिलिटी। दूसरा है वैधता, वैलिडिटी। तीसरा है मानक, जिसे हम नॉर्म्स कहते हैं। चौथा है वस्तुनिष्ठता अर्थात ऑब्जेक्टिविटी। पांचवा है व्यवहारिकता, प्रैक्टिकेबिलिटी। छठा है मितव्ययिता, इकोनॉमी। सातवां रुचि का भी ध्यान रखना होता है, इंटरेस्ट है कि नहीं है। विभेदीकरण, डिस्क्रिमिनेशन, डिस्क्रिमिनेशन का बहुत अधिक इसमें उपयोग होता है। और नौवां है व्यापकता, कॉम्प्रिहेंसिवनेस, वह कितना व्यापक है, हर क्षेत्र को वो लेता है कि नहीं लेता है। तो हमारे मन में विभिन्न तरह के प्रश्न उठते हैं कि मनोवैज्ञानिक परीक्षण जो भी हम ले रहे हैं वह कितना अच्छा है, वह कैसे काम करता है, उसकी प्रोसेस क्या है, उसको की, किस तरह से किया जाता है। बहुत सारे प्रश्न हमारे मन में उठते हैं। तो इन सभी प्रश्नों के उत्तर केवल उसकी विश्वसनीयता और वैधता के आधार पर ही ज्ञात किए जा सकते हैं। तो सबसे पहले हम समझें, हमारा सबसे महत्वपूर्ण बिंदु है विश्वसनीयता, रिलायबिलिटी। क्या होता है वह? विश्वसनीयता का अर्थ होता है कंसिस्टेंसी अर्थात संगति। यदि किसी व्यक्ति को एक ही परीक्षण पर पुनः परीक्षित किए जाने पर वही अंक प्राप्त हो जो प्रथम बार प्राप्त हुए, तो हम कहेंगे कि वह परीक्षण विश्वसनीय है। दूसरे शब्दों में ऐसे कह सकते हैं कि एक ही परीक्षण को एक समूह पर आपने अप्लाई किया और फिर से आपने अभी मंगलवार को किया, उसी फिर उस शुक्रवार को फिर से वही अप्लाई कर रहे हैं और वही अंक प्राप्त हो जो पहले प्राप्त हुए थे, तो हम कहेंगे कि वह टेस्ट रिलायबल है। अब विश्वसनीयता की मापन की विधियां बताई गई है, किस तरह से उसकी विधियां होती है। तो सबसे पहला है परीक्षण पुनर्परीक्षण विधि, टेस्ट रीटेस्ट मेथड। इसका बहुत अधिक उपयोग होता है, इसे हम अधिक से अधिक जो हमारे टेस्ट निर्माता है इसका प्रयोग करते हैं। इसमें जैसे हमने टेस्ट भरवाया एक बालक से, उसी को फिर से हमने भरवाया थोड़े दिनों बाद, दो तीन दिन बाद, और उन दोनों में कोरिलेशन निकाल लिया, तो वह कहलाता है टेस्ट रीटेस्ट मेथड। इसी का सबसे अधिक प्रयोग होता है, इसलिए हमने इसको उल्लेख किया है। दूसरा है अर्ध विच्छेद विधि, स्प्लिट हाफ मेथड। तीसरा है समानांतर फॉर्म विधि, पैरेलल फॉर्म मेथड। और चौथा है तर्क संगत समता विधि, रेशनल इक्विवेलेंस मेथड। तो इस तरह से विश्वसनीयता की चार विधियां हैं, जिसमें से पहली विधि और दूसरी विधि का प्रयोग अधिक से अधिक होता है।
दूसरा पॉइंट आता है हमारा वैधता, अर्थात वैलिडिटी। वैलिडिटी क्या होता है? कोई परीक्षण किस सीमा तक उसी तथ्य का मापन करता है जिसके लिए उसका निर्माण किया गया है, अर्थात परीक्षण उस चीज को मापने में कहाँ तक सफल है। जैसे उदाहरण के लिए मेंटल हेल्थ का टेस्ट बनाया गया है तो क्या उसके जो क्वेश्चन है वो क्या मेंटल हेल्थ को ही शो कर रहे हैं? यदि नहीं कर रहे हैं तो वो वैध नहीं होगा, यदि कर रहे हैं तो वह वैध होगा। जैसे एंजाइटी का टेस्ट है तो क्या वो एंजाइटी को ही शो कर रहा है तो वह वैध होगा। मतलब उसी को शो करे जिसके लिए वह बनाया गया है तो वह क्या है, वह उसकी वैलिडिटी होती है। तो उसको भी निकाला जाता है। उसके भी विभिन्न प्रकार हैं, जो टेस्ट के जो निर्माता हैं उसको विभिन्न प्रकारों के माध्यम से उसको एनालिसिस करके निकालते हैं। तीसरा आता है नॉर्म्स, अर्थात मानक। मानक का अर्थ वह संख्या, मूल्य या स्तर है जो किसी समूह का प्रतिनिधि हो और जिसके आधार पर परफॉर्मेंस या अचीवमेंट की व्याख्या की जा सके। ये भी विभिन्न इसके प्रकार हैं जिसकी, जिसे हम बतलाएं, जिसको हमने अभी इसको बताया है। अब हम प्रोसेस ऑफ टेस्टिंग, टेस्टिंग की प्रोसेस क्या होती है, इसको किस तरह से किया जाता है, उसकी भी हम चर्चा करेंगे कि किस प्रकार से किया जाता है। तो यह सभी विद्यार्थियों के मन में प्रश्न उठता होगा कि इसकी प्रोसेस क्या है, इसको करा कैसे जाता है। मान लीजिए हमने एक टेस्ट लिया, लेकिन उसको किस प्रकार से अप्लाई किया जाता है, उसको किस प्रकार से हम करें। तो सबसे पहले टेस्ट का चुनाव किया जाता है, नेम ऑफ द टेस्ट. जैसे आपने एसआरटी Personality Test लिया, ठीक है, या फिर मेंटल हेल्थ टेस्ट लिया, कोई भी एक टेस्ट का आप सबसे पहले आप चुनाव करेंगे। अब आप मेंटल हेल्थ टेस्ट का चुनाव करते हैं तो आपको मेंटल हेल्थ के बारे में जानकारी इकट्ठी करनी होगी। मेंटल हेल्थ क्या होता है, उसकी मीनिंग क्या है, उसकी डेफिनेशन क्या है, उसके टाइप क्या है, उसके कैरेक्टरिस्टिक क्या है, उसके क्राइटेरिया क्या है, उसके फैक्टर्स क्या है। जब हम इन सब की जानकारी हासिल कर लेते हैं तो हमें उसको लिखित रूप में अपनी फाइल में भी लिखना होता है। अब हम आते हैं टेस्ट पर। टेस्ट में दो ही चीज़ों हमने महत्वपूर्ण चर्चा की थी, एक तो मैनुअल जो दिखा रहे हैं हम, और एक होता है हमारा क्वेश्चनार। तो ये ये है पूरा मैनुअल जिसमें विभिन्न तरह की इसमें सामग्रियां होती है। इसी के अंतर्गत जो टेस्ट कंस्ट्रक्टर है वो इनको पूरा आप बनाते हैं, आपको बस उसको मैनुअल को पढ़ना है, उसके अंतर्गत क्या-क्या पढ़ना है। जैसे मेंटल हेल्थ, जैसे एसआरटी पर्सनालिटी का टेस्ट है तो उसका जो इंट्रोडक्शन है वो क्या है, उसकी रिलायबिलिटी क्या है, उसकी वैलिडिटी क्या है, उसके नॉर्म्स क्या है, उसका स्कोरिंग भी उसमें दिया होता है। तो उसी स्कोरिंग के आधार पर उसकी आ, उसका हल निकाला जाता है, फिर बाद में इंटरप्रिटेशन किया जाता है। तो इस प्रकार से हम उसको करते हैं। लेकिन उसके अंतर्गत प्रोसेस क्या होती है, क्या क्या उसके स्टेप्स आते हैं, तो स्टेप्स को हम समझ लें। तो उसका जो इंडेक्स है उनको हम एक बार देख लीजिए, यहाँ पर आपको स्लाइड में दिखाई दे रहा है। सबसे पहला है name of the test, test का आपने नाम लिखा। अब उसका सबसे पहले पर्पस, किस उद्देश्य के लिए हम बना रहे हैं, किस चीज को हम चेक करना चाहते हैं, तो उसको लिया जाता है। तो to measure the level of anxiety of the subject with the help of anxiety scale constructed by, किसके द्वारा बनाया गया है। सभी के जो निर्माता होते हैं उनका नाम उन्हीं के नीचे लिखा होता है, तो हमें उसको भी ध्यान रखना है कि किसके द्वारा यह बनाया गया, क्योंकि बहुत सारे टेस्ट होते हैं, उनमें से हमको पर्टिकुलर टेस्ट चुनने होते हैं। अगला होता है पर्टिकुलर ऑफ द सब्जेक्ट, उसका नाम जिससे हम भरवा रहे हैं, क्या, क्वेश्चनार। क्वेश्चनार हम जिससे भरवा रहे हैं सबसे पहले उसका नाम लिखना होता है, उसकी एज क्या है, उसकी कौन से क्लास में है या फिर आ, किसी भी विश्वविद्यालय में कहीं भी पढ़ रहे हो उसको ले सकते हैं, और वो जेंडर क्या है, मेल है कि फीमेल है, इन सबको भरना होता है। अगला है रिक्वायर्ड मटेरियल यूज, क्या क्या मटेरियल यूज करना होता है, तो pen, paper, pencil, chair, manual और क्वेश्चनार, इन सब का ध्यान रखना होता है। अगला आता है फिफ्थ स्टेप प्रोसीजर। प्रोसीजर में सबसे पहले जैसे हम एक टेस्ट भरवा रहे हैं तो हमें एक सब्जेक्ट लेना होता है। सब्जेक्ट लिया हमने और उससे हमने सारा उससे क्वेश्चनार दिया, उसको दो पेज का होता है और उन्होंने उससे भरवा दिया, दो या तीन पेज का हो सकता है। उसको बैठने को बोला, अरेंजमेंट की प्रयोज्य हेतु हम उचित स्थान का चयन करते हैं, उचित हवा व प्रकाश की व्यवस्था करते हैं, उसको बैठने के लिए उचित व्यवस्था देते हैं, आवश्यक सामग्री जैसे उसको पेन पेंसिल की जरूरत है तो उसे दे देते हैं और शांत वातावरण में उसका चयन करते हैं। फिर उसके बाद इंस्ट्रक्शन दिया जाता है। इंस्ट्रक्शन क्वेश्चनार में ही लिखा होता है। इंस्ट्रक्शन के लिए क्या करते हैं, आपके सामने जो प्रयोज्य बैठा है, जैसे ये प्रयोज्य बैठा है तो उससे मिलकर प्रश्नावली के बारे में उसको बताते हैं, समझाते हैं कि आपको इसको ध्यान से पढ़ना है, प्रत्येक प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है और ध्यान से पढ़कर जैसा ऑप्शन दिया हुआ है, जैसे हाँ या नहीं का ऑप्शन दिया हुआ है, तो आप पर जो लागू होता है जो प्रश्न, उस पर आपको हाँ में जवाब देना है, जो लागू नहीं होता है उस पर नहीं पर आपको राइट क्लिक करनी है। जैसा क्वेश्चनर में इंस्ट्रक्शन दिया जाता है ठीक वैसे ही आपको इसको भरना होता है और सभी प्रश्नों का उत्तर निसंकोच देना है, कोई भी प्रश्न छोड़ना नहीं है, सभी प्रश्नों का हल देना है। किसी किसी में टाइम लिमिट भी होता है, कहा जाता है कि 10 मिनट में आप भर कर दे दीजिए, किसी में टाइम लिमिट नहीं होता है, लेकिन यथासंभव प्रयास करें कि कम समय में आप सही सही अपने जो अपनी प्रतिक्रिया है वह भर कर दे दें, ताकि जब आपका चेक किया जाए मेंटल लेवल तो आपका बिल्कुल सही आए।
अगला चरण है एडमिनिस्ट्रेशन। प्रयोज्य को प्रयोग के सभी नियम हम बताते हैं, कोई प्रश्न छूटने न पाए। वापस जब उससे लेते हैं तो चेक करते हैं कि कोई प्रश्न छूटा तो नहीं है। मैनुअल की सहायता से स्कोरिंग करते हैं और प्रयोज्य को धन्यवाद देते हैं। अब इसमें ध्यान रखने की क्या बातें हैं, प्रिकॉशंस क्या हमें ध्यान रखना होता है। उचित प्रकाश व वातावरण की व्यवस्था करनी होती है। प्रश्न पत्र यदि क्वेश्चनार है हमारा वो ठीक से छपा हो, किसी प्रकार की गलती ना हो। और जो हमारा जो सब्जेक्ट है, प्रयोज्य है, वो प्रश्न पत्र स्वयं भरे, घर न ले जाएं या किसी से न भरवाएं, इस बात का बहुत ध्यान रखना है। वह स्वयं भरे ताकि जो हमारा स्कोरिंग है उसमें कोई त्रुटि ना हो, सही सही उसका हल आए। स्कोरिंग सावधानी पूर्वक करें, सावधानी पूर्वक उसकी स्कोरिंग करनी होती है। अब फिर उसके बाद स्कोरिंग मैनुअल के अनुसार स्कोरिंग करते हैं, जो आपको मैनुअल दिया होता है उसके अनुसार इसकी स्कोरिंग करते हैं, रिजल्ट रिजल्ट टेबल बनाते हैं, इंटरप्रिटेशन डिस्कशन लिखते हैं। यदि मीन मीडियन मोड दिया हुआ है तो वह भी निकालते हैं और लास्ट में कंक्लूजन करते हैं। तो आइए हम कुछ टेस्ट के बारे में चर्चा करते हैं। तो यहाँ हम कुछ लिस्ट है, कुछ टेस्ट के बारे में चर्चा करेंगे। जैसे जैसे देखिए यहाँ anxiety test first number, second depression test, third emotional maturity scale, fourth है आपका मेंटल हेल्थ, फिफ्थ है एग्रेशन और सिक्स्थ है जनरल वेलबींग। तो इस तरह से इनकी हम थोड़ा सा कि इसमें किस तरह से इसकी रिलायबिलिटी वैलिडिटी होती है और इसकी स्कोरिंग क्या है, एक एक को समझ लें। तो सबसे पहले हम लेते हैं एंजाइटी। एंजाइटी में हमने जो टेस्ट लिया, विभिन्न तरह के एंजाइटी टेस्ट है, लेकिन यहाँ हम चर्चा करेंगे S C A T, Sinha comprehensive anxiety test. किसके द्वारा यह बनाया गया है? एक ए के पी सिन्हा और L N L N K Sinha. 1995 में इनको इन्होंने इसको एस्टेब्लिश किया। इसकी एज ग्रुप क्या है, किनको हम भरवा सकते हैं? 18 अबाव, मतलब 18 से ऊपर के जो हैं वही इसको भर सकते हैं। इसकी रिलायबिलिटी जब हम मैनुअल को देखते हैं तो मैनुअल के अनुसार इसकी रिलायबिलिटी है टेस्ट रिटेस्ट मेथड के अनुसार 0.85 तथा इसकी इंटरनल कंसिस्टेंसी रिलायबिलिटी है 0.92, इसकी वैलिडिटी है 0.62। इसका स्कोरिंग पैटर्न क्या होता है, जब हम मैनुअल को देखते हैं, जब वह क्वेश्चनर भरकर हमको दे देता है सब्जेक्ट, तो मैनुअल क्वेश्चनर को हम देखते हैं तो उसमें 90 क्वेश्चंस हैं, दो ऑप्शन है यस और नो।
जब उसने सब्जेक्ट ने यस पर टिक लगाया तो हमको वन मार्क देना है और नो पर टिक लगाया है तो हमको जीरो मार्क्स देने हैं। उन सबको हमको क्या करना है, जोड़ लेना है। जैसे 90 क्वेश्चन है तो 90 क्वेश्चंस को हम सबको जिसमें भी वन वन मार्क्स है उन सबको हमको उसका सम कर लेना है। जब हम सम कर लेते हैं तो हमारे पास कोई संख्या आ जाती है, मान लीजिए 45, मान लीजिए 25, कुछ भी आ जाता है। तब हम मैनुअल को फिर से लेंगे, उसका इंटरप्रिटेशन ऑफ स्कोर, इंटरप्रिटेशन हम मैनुअल के अनुसार देखेंगे। इसमें दो कैटेगरी होती है। यदि बॉयज आपका सब्जेक्ट है तो उसके लिए अलग आपको इंटरप्रिटेशन करना होगा, यदि गर्ल्स है तो उसके लिए आपको अलग इंटरप्रिटेशन करना होगा। जैसे, जैसे इसमें इंटरप्रिटेशन ऑफ स्कोर्स दिए हैं थ्री टू ट्वेल्व और फोर टू थर्टीन, तो उसकी एंजाइटी लेवल कितना है, एक्सट्रीमली लो एंजाइटी उसकी होगी। यदि उसका स्कोर फोर्टीन टू फिफ्टीन है या फिर फिफ्टीन टू सिक्सटीन है तो उसकी एंजाइटी कैसी होगी, लो एंजाइटी होगी। सेवेंटी टू ट्वेंटी थ्री या ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव है तो नॉर्मल एंजाइटी। देखिए आप ट्वेंटी एट टू ट्वेंटी नाइन या ट्वेंटी सेवन टू ट्वेंटी एट तो हाई एंजाइटी होगी, या फिर थर्टी टू सिक्सटी नाइन हम देखते हैं, ट्वेंटी नाइन टू सेवेंटी वन तो एक्सट्रीमली हाई एंजाइटी होगी। इस प्रकार से हम उसकी इंटरप्रिटेशन करेंगे। दूसरे हम टेस्ट की बात करते हैं। दूसरे टेस्ट का है हमारा डिप्रेशन टेस्ट। इसके जो कंस्ट्रक्टर है प्रोफेसर ओपी मिश्रा और संतोष कुमार द्वारा इसको बनाया गया है। इसकी एज ग्रुप है 18 प्लस, 18 से ऊपर के इसको भरा सकते हैं। इसकी reliability test retest method 0.57, internal consistency reliability 0.79, validity 0.61। इसका जो स्कोरिंग पैटर्न है इसमें 32 क्वेश्चंस हैं, इसमें 5 ऑप्शंस हैं। 5 ऑप्शंस में से भी जो 32 क्वेश्चंस है उसमें दो तरह के क्वेश्चंस है, पॉजिटिव क्वेश्चंस और नेगेटिव क्वेश्चन। पॉजिटिव मतलब सकारात्मक और नेगेटिव मतलब नकारात्मक। जो पॉजिटिव क्वेश्चंस है वो 7 है। 7 कौन कौन से हैं? 2, 5, 9, 13, 17, 21 और 30। ये जो नंबर हैं पहले आप इसको टिक कर लें तो आपको याद रहेगा। अब इसकी स्कोरिंग आपको किस तरह से करनी है, इसके 5 ऑप्शंस दिए हुए हैं तो आपको इसको स्कोरिंग करनी है 5, 4, 3, 2, 1। जो जिस क्वेश्चन पर अगर ये 2, 5, 9, 13, 17, 21, 30 इन क्वेश्चन पर यदि उसने राइट क्लिक किया है तो आपको इसी तरह से उसको नंबर देना है। दूसरा आता है आपका नेगेटिव क्वेश्चंस। नेगेटिव क्वेश्चन 25 है, उसमें नंबर किस तरह से देना है आपको 1, 2, 3, 4, 5। 5 ऑप्शन है तो 1, 2, 3, 4, 5।
अब आपको सबको जोड़ लेना है, सारा उसको जोड़ लेना है। जोड़ने के बाद आपको उसका इंटरप्रिटेशन करना है। इंटरप्रिटेशन करने के लिए आपको रेंज ऑफ रा स्कोर देखना है। यदि उसका 38 से भी कम आए या 38 आए तो हम उसको शो करेंगे कि उसमें मिनी, मिनिमम डिप्रेशन है, मिनिमम डिप्रेशन है, उसका कम डिप्रेशन है। यदि उसका स्कोर 39 से 58 के बीच में आए तो हम कहेंगे उसका बिलो एवरेज डिप्रेशन है। यदि उसका 59 और 66 के बीच में आए तो हम कहेंगे कि मॉडरेट डिप्रेशन है। यदि 67 टू 77 है तो अबव एवरेज डिप्रेशन है। लेकिन यदि 78 से 129 आए तो सिवियर डिप्रेशन है, जो आप स्लाइड में देख सकते हैं। अगला हम चर्चा करेंगे तीसरा EMS, emotional maturity scale. इसका जो है निर्माता यशवी एंड महेश भार्गव है। इसकी एज ग्रुप 20 टू 24, मतलब 20 से 24 के बीच में ही हम इसको भरवा सकते हैं। इसकी रिलायबिलिटी है टेस्ट रिटेस्ट मेथड के अनुसार 0.75, इंटरनल कंसिस्टेंसी रिलायबिलिटी 0.64, वैलिडिटी 0.62। इसमें 48 क्वेश्चन है, EMS में 48 क्वेश्चन है, जिसके फाइव इसके टाइप्स दिए हुए हैं। जैसे पांच प्रकार हैं इसके डायमेंशन है। पहला है इमोशनल अनस्टेबिलिटी, 1 से 10 तक क्वेश्चनर यदि हम देखें तो 1 से 10 तक जो क्वेश्चन है वो किससे संबंधित है, इमोशनल अनस्टेबिलिटी से। दूसरा आता है इमोशनल रिग्रेशन, 11 से 20 के जो क्वेश्चंस हैं वो इमोशनल रिग्रेशन को दर्शाते हैं। तीसरा है सोशल माल एडजस्टमेंट, जो 21 से 30 के जो क्वेश्चन है वो सोशल माल एडजस्टमेंट को दर्शाते हैं। चौथा है पर्सनालिटी डिसइंटीग्रेशन, 31 से 40 के जो क्वेश्चन है वो पर्सनालिटी डिसइंटीग्रेशन को दर्शाते हैं। तथा जो लास्ट के 41 से 48 के जो क्वेश्चन है वो लेक ऑफ इंडिपेंडेंस को दर्शाते हैं। जब हम इसकी स्कोरिंग करेंगे तो इसकी स्कोरिंग किस तरह करेंगे, 5 ऑप्शन दिए रहेंगे, आपको स्कोरिंग कैसे करनी है, 5 4 3 2 1। जैसे आप स्लाइड में भी देख रहे हैं इसकी स्कोरिंग 5 4 3 2 1, इस तरह से आपको स्कोरिंग करनी है। जब आप 48 क्वेश्चंस की स्कोरिंग कर लेते हैं तो आपको इंटरप्रिटेशन उसकी करनी है। इसमें कैटेगरी बना रखी है कि जैसे ए, ए जैसे हमने 5 बताए, A B C D E 5 बताए हैं, तो ए में कितना आया है उसको पहले आपको जोड़ लेना है।
फिर बी में कितना आया है उसको जोड़ लेना है, फिर सी में कितने अंक आए हैं उस सबको जोड़ लेना है, फिर डी को अंक को जोड़ लें, फिर ई के अंक को जोड़ लें और ई के नीचे लिख लें। अब आपको टोटल करना है, अर्थात ए को, बी को, सी को, डी को और ई को, टोटल को सबको जोड़ लीजिए। अब उसके बाद आप कैटेगरी डिवाइड करेंगे। जैसे यदि 50 टू 80 के बीच में अगर आपका स्कोर आए तो हम क्या कहेंगे, एक्सट्रीमली हाई स्टेबल है। यदि 81 से 88 के बीच में है तो हम कहेंगे मॉडरेट स्टेबल। यदि 89 टू 106 है तो अनस्टेबल, और यदि 107 टू 240 है तो हम कहेंगे एक्सट्रीमली अनस्टेबल। तो इस प्रकार से हम इमोशनल मैच्योरिटी की जांच करते हैं। चौथा हम बात करते हैं मेंटल हेल्थ स्केल, जिसका जो निर्माता है डॉक्टर कमलेश शर्मा है, जिन्होंने 1996 में बताया है। इसकी एज ग्रुप है 11 टू 45, अर्थात 11 से 45 वर्ष के उम्र के लोग इसे भर सकते हैं। इसकी रिलायबिलिटी टेस्ट रिटेस्ट मेथड के अनुसार 0.86, इंटरनल कंसिस्टेंसी रिलायबिलिटी 0.88, वैलिडिटी 0.79। स्कोरिंग पैटर्न है, इसमें 60 क्वेश्चंस हैं। इसमें दो ऑप्शंस हैं, तीन ऑप्शंस हैं इसमें, यस, मॉडरेट और नो। तो इसमें का पैटर्न किस तरह से है, 2, 1 और 0, इस तरह से इसका पैटर्न है। और जब आप इस पैटर्न को कर लेते हैं तो आपको इसको स्कोरिंग करनी है। जब आप इसको पूरा सम कर लेते हैं, टोटल स्कोर निकाल लेते हैं, अब आप इंटरप्रिटेशन करेंगे। इसमें दो कैटेगरी आपको बनानी होगी, एक तो गर्ल्स और दूसरी बॉयज। गर्ल्स के लिए अलग इंटरप्रिटेशन होगी, बॉयज के लिए अलग इंटरप्रिटेशन होगी। जैसे 78 से अबाव आएगा तो उसका वेरी गुड है, यदि 66 टू 77 आए तो गुड है, 54 टू 65 आए तो मॉडरेट है, 42 से 53 है तो पुअर है, और 41 से कम है तो वेरी पुअर है। उसी तरह से बॉयज का भी है। बॉयज में यदि 80 से अबाव है, 80 आया है या 80 से अबाव आया है तो वेरी गुड है, 63 टू 79 है तो गुड है, 56 टू 67 है तो मॉडरेट है, 44 टू 55 है तो पुअर है, और 43 से कम है तो वेरी पुअर है। इस तरह से इसके इंटरप्रिटेशन करते हैं। फिफ्थ हम देखते हैं पांचवा एग्रेशन स्केल। एग्रेशन स्केल का जो निर्माण किया है वो है रोमापाल तस्नीम नकवी। इसकी जो एज ग्रुप है वह है 14 टू 25 ईयर, अर्थात 14 से 24 वर्ष के लोग ही इसे भर सकते हैं, अर्थात कॉलेज लेवल के या स्कूल लेवल के स्टूडेंट ही इसे भर सकते हैं। इसकी रिलायबिलिटी स्प्लिट हाफ रिलायबिलिटी है, इसकी 0.82 वैलिडिटी है, कंटेंट वैलिडिटी।
इसका जो स्कोरिंग पैटर्न है थर्टी क्वेश्चन है इसमें, जिसमें सिक्स ऑप्शंस हैं। थर्टी क्वेश्चन में सिक्स ऑप्शन है। दो तरह के क्वेश्चन है, एक तो है पॉजिटिव, दूसरा है नेगेटिव। पॉजिटिव में चार क्वेश्चन है, चार में है एक तो ट्वेल्व, फोर्टीन, एटीन और नाइनटीन। आप इस पर टिक कर लीजिए ताकि आपको याद रहे। इसको टिक करने के बाद आपको सबसे पहले इसकी स्कोरिंग कर लेनी है। तो इसमें छह ऑप्शन हैं, तो zero, zero, one, two, three, four, five, इस तरह से। जब आपका जो सब्जेक्ट है वो जिस पर टिक करता है आप उसको जोड़ लीजिए, जोड़कर अलग से उसको रख लीजिए, केवल पॉजिटिव क्वेश्चन का। अब आप आइए नेगेटिव क्वेश्चन। नेगेटिव क्वेश्चन में ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन है, जिसकी स्कोरिंग पैटर्न है five, four, three, two, one और जीरो। अब आप उसको जोड़ लीजिए और उसको अलग करके रख लीजिए। फिर आप दोनों को एक साथ जोड़ लीजिए, पॉजिटिव क्वेश्चन और नेगेटिव क्वेश्चन को दोनों को मिलाकर आप जोड़ लीजिए। अब उसकी इंटरप्रिटेशन करनी है, तो यदि 107 से अबव आए तो कहेंगे कि द सैचुरेटेड है उसका इंटरप्रिटेशन। यदि 90 टू 106 आए तो हाई लेवल है, 61 टू 89 आए तो एवरेज है, 46 टू 60 आए तो लो है, या 45 से बिलो है तो हम कहेंगे क्लीन है। तो इस प्रकार से हम उसकी इंटरप्रिटेशन एग्रेशन की देख सकते हैं। अगला है हमारा छठा last PGI general wellbeing measure, जिसे डॉक्टर संतोष एंड अमिता वर्मा ने 1989 में इसका बनाया था। इसकी एज ग्रुप है जो पीजी पोस्ट ग्रेजुएशन के जो विद्यार्थी हैं उसको इसको कर सकते हैं। इसकी रिलायबिलिटी है टेस्ट रिटेस्ट मेथड से 0.91, इंटरनल कंसिस्टेंसी रिलायबिलिटी है 0.86 और इसका जो स्कोरिंग पैटर्न है उसमें 20 क्वेश्चंस हैं। 20 क्वेश्चन है, उसमें दो तरह के ऑप्शन है, यस है तो उसको वन मार्क्स देने हैं, बस आपको यस पर ही वन मार्क्स देने हैं। ट्वेंटी क्वेश्चन में से जो आप पर अप्लाई होता है उसी पर आपको वन मार्क्स देने हैं। इसकी इंटरप्रिटेशन कैसे करेंगे, यदि उसका स्कोर 70 टू 20 आता है तो हाई वेलबींग है उसकी, यदि 50 यदि 5 टू 16 आता है तो एवरेज वेलबींग है, यदि 1 से 4 तक उसकी स्कोरिंग आती है तो लो वेलबींग है। जब हम विभिन्न टेस्ट करते हैं तो आप में से किसी एक टेस्ट का चुनाव किया जाता है, एक टेस्ट को आप चुन सकते हैं और उसी को अप्लाई कर सकते हैं। हमने तो अभी आपको छह टेस्ट के बारे में बताया, लेकिन आप किसी एक टेस्ट का चुनाव करके उसको अप्लाई कर सकते हैं। आप रिसर्च कर रहे हैं या कोई भी कर रहे हैं, जो आपको उपयुक्त लगे या आप जिस पर्पस के लिए कर रहे हैं उसी पर्पस के अनुसार आप एक टेस्ट का चुनाव कर सकते हैं। जब आप इंटरप्रिटेशन सब कर लेते हैं उसके बाद आपको स्कोरिंग करनी होती है। स्कोरिंग किसके अनुसार करते हैं? मैनुअल को देखकर। मैनुअल में जो स्कोरिंग होती है, जो हमने अभी बताया इंटरप्रिटेशन और इसकी स्कोरिंग उस तरह से हमने कर ली। अब आपको रिजल्ट लिखना है।
कि उसका इतना इतना लेवल, मेंटल हेल्थ का इतना इतना लेवल है, जो भी आपने लिया है उसका इतना इतना लेवल है। फिर उसके बाद रिजल्ट टेबल बनाई जाती है कि इतने से इतने तक है और उसका हाई हाई डिप्रेशन है या लो डिप्रेशन है, इस तरह से आपको बनाना है। लास्ट में इंटरप्रिटेशन और डिस्कशन होता है, मतलब प्रस्तुत परीक्षण द्वारा प्रयोज्य का जो भी आपने टेस्ट का मापन किया है, जिसमें प्रयोज्य से दैनिक जीवन से संबंधित कार्यों तथा अनुभूतियों के आधार पर हमने जो प्रश्न पूछे थे, क्वेश्चनर बनाया था, उसकी जब हमने स्कोरिंग की और उससे जब हमने इंटरप्रिटेशन किया तो जो रिजल्ट आए उसकी ही गणना की जाती है। इसमें इस तरह से हमारा यह टेस्ट पूर्ण होता है। इसमें कुछ और प्रश्न भी पूछे जाते हैं, जैसे सेंट्रल टेंडेंसी भी कभी-कभी पूछी जाती है, जिसमें मीन, मीडियन, मोड और एसडी निकालना होता है। लास्ट में कंक्लूजन होता है। कंक्लूजन में आपको ये लिखना होता है कि हमने जो भी प्रयोज्य लिया है और हमने उसका जो एंजाइटी टेस्ट करवाया है, तो उसका जो एंजाइटी टेस्ट का हमने जब भरवाया उसको क्वेश्चनार, उसका इंटरप्रिटेशन किया तो और उसकी स्कोरिंग की, तब हमने देखा कि जो प्रयोज्य हमारे पास आया है उसकी उसकी बहुत ही हाई एंजाइटी है। तब हम उसे अपने पास बिठाएंगे, उसकी काउंसलिंग करेंगे, उसको निर्देश देंगे कि आप कुछ योगाभ्यास कीजिए, कुछ अच्छे से दैनिक दिनचर्या अपनाइए, लाइफ स्टाइल आपकी सही होनी चाहिए, आप व्यवस्थित रूप से खान पान रखिए। अब फिर एक महीने बाद फिर से उसको आप भरवाइए। हमने यह प्रयोग करके देखा है, बहुत सारे विद्यार्थियों पर हमने प्रयोग किया था, तो हमें बहुत बहुत अच्छी सफलता मिली है कि जब आप उनको एक पैकेज दे देते हैं एक महीने का, और फिर से जब हमने उनको फिर से भरवाया तो उनकी बहुत ही लो एंजाइटी आई, उनका बहुत ही लो डिप्रेशन आया। तो इस तरह से कोई भी आपके पास आए तो आप उसका सहयोग भी कर सकते हैं। आपके अपने जो आसपास लोग रहते हैं, अपने मित्र, उनका भी आप सहयोग कर सकते हैं। केवल मात्र एक टेस्ट भरवा कर और फिर आप उसको अच्छे से काउंसलिंग करके उसको फीडबैक देकर आप उसकी सहायता कर सकते हैं। तो चलिए, आपको यह बहुत अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, अधिक से अधिक मित्रों को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर अब मिलते हैं अगले video में। सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।